प्रियो, बहुत से समयों में परमेश्वर प्रश्न किए, क्यों, कब, किसे परमेश्वर प्रश्न किए। गलती करने वाले मनुष्य से परमेश्वर प्रश्न किए। सबसे पहले किससे प्रश्न किया जानते हैं? आदम, तुम कहाँ हो? प्रियो, ये था उस दिन परमेश्वर के द्वारा आदम से किया गया प्रश्न। इस प्रश्न को क्यों करना पड़ा? प्रियो, बहुत ही विस्तार रूप से 6000 वर्ष पहले अदन की वाटिका में जो घटना घटी थी, इस घटना के विषय में आप लोगों के साथ बांटा फिर से याद दिला रहा हूं। यीशु मसीह के जन्म से लेकर आज तक 2000 वर्ष, यीशु मसीह के जन्म से लेकर दाऊद के जन्म तक 1000 वर्ष, दाऊद के जन्म से लेकर अब्राहम के जन्म तक लगभग 1000 वर्ष, अब्राहम के जन्म से लेकर आदम के बनाए जाने के बीच 2000 वर्षों का अंतर है। सब मिलाकर 6000 वर्ष। प्रियो, इस धरती में मनुष्य का अस्तित्व में आए हुए पूरी रीति से गिनती करने से 6000 वर्ष होते हैं। कुछ लोग कहते रहते हैं, वो क्या है कि हम मनुष्य के खोपड़ी को देखे हैं, जिस खोपड़ी को हम देखे हैं वो 10,000 वर्ष पुराना है, 20,000 वर्ष पुराना है, इस तरह कहते रहते हैं। ये वे लोग हैं जो परमेश्वर के अस्तित्व को नहीं मानते हैं। कौन है ये लोग? परमेश्वर नहीं है कहते हैं। इसलिए इनके बताए गए गिनतियों का और वास्तविकता का कोई मेल नहीं होता। लेकिन बाइबल में परमेश्वर इस संसार की सृष्टि किस तरह की बहुत ही स्पष्ट रूप से लिखा है। मनुष्य की सृष्टि कैसे किए? प्रियो, सबसे पहले मनुष्य को परमेश्वर मिट्टी से बनाया। आदम अस्तित्व में कैसे आया? परमेश्वर इस धरती की मिट्टी को लेकर मनुष्य को अपने स्वरूप में बनाया और उसके नथनों में जीवन के श्वास को फूका, तब वो जीवित प्राणी बन गया। सबसे पहले परमेश्वर मनुष्य को इस धरती की मिट्टी से बनाया। राइट। आदम कैसे जन्मा? इस मिट्टी में से। फिर हव्वा का जन्म कैसे हुआ? बताइए, हव्वा का जन्म कैसे हुआ? आदम के पसली को परमेश्वर निकालकर हव्वा को बनाया।
फिर यीशु मसीह का जन्म कैसे हुआ? मरियम जो एक कुंवारी थी उसके द्वारा जन्म लिया। इन तीनों को यदि सावधानी से ध्यान करेंगे तो इनका जन्म बहुत ही विचित्र है। आदम तो मिट्टी से बनाया गया, हव्वा पसली के हड्डी से बनाई गई और यीशु मसीह पुरुष के भागीदारी के बिना कुंवारी मरियम के गर्भ से पवित्र आत्मा के द्वारा जन्म लिया। लेकिन पति पत्नी के मिलन से इस धरती में सर्वप्रथम जन्म लिया हुआ व्यक्ति कोई है कहने से वो है कैन। कौन है? कैन। आज परमेश्वर प्रश्न कर रहे हैं। किससे प्रश्न कर रहे हैं? क्या प्रश्न कर रहे हैं? क्यों प्रश्न किए? कब प्रश्न किए? इन बातों को मैं आपसे बांटना चाहता हूं। सबसे पहले उस दिन जिस फल को मना करने पर भी खाए आदम और हवा, शैतान की बातों को माने लेकिन परमेश्वर की बातों को नहीं माने। फिर से कह रहा हूं, पाप करने वाला हर एक व्यक्ति शैतान की बातों पर विश्वास करता है। प्रियो, शैतान सर्प के रूप में आकर, यह सच है क्या? किसी फल को खाने से मना किए क्या? प्रियो, मैं फिर से कह रहा हूं, सबसे पहले वो फल देखने में बहुत ही मनभाऊ था। शैतान मनुष्य को गिराने के लिए जो हथियार इस्तेमाल करता है वो है सुंदरता। लड़का हो सकता है, लड़की हो सकती है, अंकल हो सकता है, आंटी हो सकती है। आज के समय में अपवित्र जीवन को और अपवित्र संबंधों को और अनैतिक संबंधों को वे स्थापित करें। इसलिए सामान्यतः शैतान किस हथियार को इस्तेमाल करता है? खूबसूरती या फिर स्वरूप का वो इस्तेमाल करता है। और दूसरा, अधिकार को भी इस्तेमाल करता है। प्रियो, उस दिन दाऊद पाप किया। प्रियो, दाऊद पाप करने के लिए क्या उपयोग किया? दाऊद व्यभिचार किया, भयानक एक अवैध संबंध को स्थापित किया। किसका उपयोग करके वो अनैतिक संबंध को स्थापित किया? अधिकार का। वो राजा था, इसलिए वो जो भी करेगा चल जाएगा। इस सोच के साथ अपने अधिकार को उपयोग करके अनैतिक संबंध को स्थापित किया। आज हमारे बीच कोई है क्या? नौकरी करने के स्थान में, आपके कंपनी में, या फिर खेत में, या फिर हॉस्पिटल में, या फिर घरों में आपके अधिकार को उपयोग करके भोली भाली महिलाओं को, स्त्रियों को अपने बुरी अभिलाषाओं को पूरी करने के लिए अगर आप अवसर का फायदा उठाते हुए अपने अधिकार को हथियार बनाकर भोली भाली स्त्रियों को धोखा दे रहे हैं तो आप शैतान के द्वारा उसकी अगुवाई में चलाए जा रहे हैं। खूबसूरती का और अधिकार का उपयोग कर सकता है, धन संपत्ति का उपयोग कर सकता है, कई बार आत्मिकता का भी उपयोग कर सकता है। प्रियो, एक जवान भाई संडे स्कूल चलाया करता था। उस संडे स्कूल को शुरू करने से पहले 10 जन भी संडे स्कूल में नहीं आते थे। जब ये संडे स्कूल लेना शुरू किया, सुंदर कहानियों को बताता था, पपेट शो दिखाता था, उन छोटे बच्चों को बहुत आकर्षित किया। 10 लोगों से बढ़कर 200 लोग हो गए। उस संडे स्कूल को लेने वाले उस जवान के आत्मिकता के कारण और वो जो सिखाता था आत्मिक विषयों के कारण बहुत से माता पिता खुश होकर अपने बच्चों को संडे स्कूल भेजना शुरू किए। संडे स्कूल चलाने वाला वो जवान उन सबकी दृष्टि में बहुत आत्मिक था, बहुत अच्छा व्यक्ति था। अभी बच्चे बढ़कर 200 हो गए। उन सब बच्चों पर ध्यान देना आसान नहीं है, इसलिए मेरी सहायता के लिए संडे स्कूल लेने के लिए संडे स्कूल के टीचर चाहिए कहने से बहुत से जवान लड़के और लड़कियां खुशी के साथ आकर वे भी संडे स्कूल लेना शुरू किए। इसके पढ़ाने के तरीके को देखकर और बच्चे किस तरह आकर्षित हो रहे थे और पाठों को सीख रहे थे, इन सब बातों को देखकर ये सभी लोग उस संडे स्कूल टीचर के वे प्रशंसक बन गए। एक दिन आ ही गया उस संडे स्कूल टीचर को वो पूरी कलीसिया मिलकर बहुत मारकर गांव से बाहर कर दिए। वो लड़का मेरे पास आया, भाई मैं एक समय एक अच्छा संडे स्कूल टीचर था। संडे स्कूल में 10 लोग आते थे, मैं 200 लोगों को ले आया। मेरे सिखाए गए आत्मिक पाठों के द्वारा बहुत से लोग आकर्षित हुए, बहुतों के जीवन आशीषित हुए। लेकिन आज उस गांव में से मुझे मारकर निकाल दिए। मैं पूछा, वे ऐसा क्यों किए? भाई, जब मैं आत्मिक रूप से अपनी सेवा को और संडे स्कूल में स्टोरी बताते हुए बच्चों को आकर्षित किया और उसी समय संडे स्कूल लेने के लिए लड़के और लड़कियां मेरी सहायता करने के लिए आए, शैतान मेरे मन को स्थिर रहने नहीं दिया। शैतान मेरे विचारों को स्थिर नहीं रहने दिया। संडे स्कूल लेने वाली टीचर में से एक लड़की के ऊपर मेरी नजर पड़ी। उसके बाद वो आकर्षण में बदल गया, उसके बाद वो प्यार में बदल गया, उसके बाद वो पाप में बदल गया। संडे स्कूल लेते हुए ही संडे स्कूल टीचर के साथ मैं पाप करना शुरू किया। एक दिन पकड़ा गया। प्रियो, शैतान कह रहा है, इस फल को खाने से तुम बिल्कुल नहीं मरोगे।
झूठ। परमेश्वर ने कहा, यदि इस फल को तुम खाओगे तो निश्चय मर जाओगे। शैतान आके कह रहा है तुम बिल्कुल नहीं मरोगे। परमेश्वर के द्वारा सृष्टि किया गया मनुष्य किसकी बातों को सुनना है? सृष्टिकर्ता की बात सुनना है। लेकिन वो किसकी बात सुन रहा है? दुष्ट की बात सुन रहा है। आज बहुत से लोग चुनौती से भरे संदेश को सुनना पसंद नहीं करते हैं। आज बहुत से लोग क्या चाहते हैं जानते हैं? चुनौती से भरा संदेश नहीं चाहते हैं, शुगर कोटिंग संदेश चाहते हैं, जो खुद स्वीकार नहीं करता, किसी को स्वीकार करने नहीं देता। ऊपर ऊपर से प्रचार करने वाले सेवकों को बहुत से लोग पसंद करते हैं। लेकिन ध्यान दीजिए, शरीर को स्वस्थ करने वाली दवाइयां कड़वी होती हैं। मत भूलिए, आत्मिक रूप से आपको मजबूत करने वाले संदेश भी बहुत कड़वे होते हैं। बाइबल बताती है, प्रेम करने वाला मित्र घाव पहुंचाता है। आपके कलीसिया का पास्टर यदि सच में प्रेम करने वाला है तो वो जो प्रचार करते हैं वो संदेश आपको चोट पहुंचाएगा। सीधे और खराई से बताया गया वचन आपको चुभेगा। प्रियो, पेंतिकोस्त के दिन जब पवित्र आत्मा परमेश्वर उतर आया, पतरस पवित्र आत्मा को पाकर जब खड़े होकर ऊंचे स्वर से जब सुसमाचार प्रचार किया, सुनने वालों के विषय में बाइबल में क्या लिखा है जानते हैं? उनके हृदय छिद गए, इस तरह लिखा गया है। पवित्र आत्मा से भरकर एक व्यक्ति वचन का प्रचार करने से आपके हृदय में वो वचन चुभ जाता है। इस तरह आपके हृदय में वो वचन चुभने से बुरा मानने के बदले आपकी गलती क्या है जानकर पश्चाताप करने से आपके जीवन सुधर जाएंगे। इसलिए फिर से कह रहा हूं, आपके कलीसिया के पास्टर यदि खरा वचन देते हैं तो जानबूझकर मेरे विषय में ही बता रहा है, मेरे परिवार के विषय में ही बता रहा है, इस तरह सोचकर आप बुरा ना माने। प्रियो, आप आत्मिक रूप से अच्छे रहना है, इसलिए प्रेम से, पवित्र आत्मा परमेश्वर की अगुवाई से, विशेष श्रद्धा के साथ संदेश देने वाले आपके पास्टर को कृपया दुख ना पहुंचाएं। इसलिए प्रिय भाइयों और बहनों, वे वचन को जैसा है वैसा प्रचार करने से उनसे प्रेम कीजिए, उनकी सेवकाई में उनकी सहायता कीजिए, सहारा बनिए। प्रियो, उस दिन आदम और हव्वा से परमेश्वर ने कहा, सारे फलों को तुम खा सकते हो, लेकिन इस एक फल को मत खाना। इस तरह जब परमेश्वर बोले, शैतान आकर क्या कहा जानते हैं? परमेश्वर किसी फल को खाने से मना किया क्या? इस तरह पूछा। प्रियो, मैंने बताया ना, सबसे पहले खूबसूरती को आधार बनाकर हव्वा को धोखा दिया। दूसरा, संदेह को उनके मन में डाला। परमेश्वर और परमेश्वर के वचन पर ही शैतान संदेह को उत्पन्न किया। तीसरा, असंतुष्टि को उत्पन्न किया।
प्रियो, अदन की वाटिका में बहुत से फल थे, उन्हें स्मरण नहीं दिलाया। जिसे मना किया गया था उसी फल को स्मरण दिलाकर असंतुष्टि को उत्पन्न किया। आज हमारे परिवारों में बहुत से लोगों के जीवन में असंतुष्टि है। असंतुष्टि के कारण बहुत से परिवारों में पति पत्नी के बीच एकता और शांति की कमी हो गई है। चौथा है झूठ। इस फल को खाने से तुम बिल्कुल नहीं मरोगे। झूठ। विचित्र बात यह है कि परमेश्वर के द्वारा रचा गया मनुष्य परमेश्वर की बात सुनने के बदले मनुष्य को नाश करने के लिए हर पल बेकरार रहने वाले दुष्ट शक्ति के ही अधीन हो रहा है। यह हमारे जीवन में वास्तविकता नहीं है क्या? एक बार सोचिए, सुबह उठने से लेकर रात को सोने तक हम अपने आप को ध्यान से जांचें तो हम किसकी आवाज सुनते हैं, किसके अधीन रहते हैं? पवित्र परमेश्वर के वचन के अधीन रहते हैं या परमेश्वर का विरोधी दुष्ट शैतान के बातों के हम अधीन होते हैं? एक बार सोचिए। परमेश्वर कहते हैं झूठ मत बोलो, शैतान कहता है झूठ बोलो। आप किसकी बात सुनोगे? शैतान की बात सुनोगे। अपनी जुबान को अनुशासन में रखो, परमेश्वर कहते हैं। लेकिन शैतान कहता है अपनी जुबान को मन मर्जी से इस्तेमाल करो। आप क्या करते हैं? मुंह में जो आए उसे बोलते हैं। परमेश्वर कहते हैं गालियां देना गलत है, मुंह से गालियां ही निकलती हैं। किस लिए? उन गालियों को शैतान ही मुंह में लाता है। परमेश्वर कहते हैं अपनी तेरी आंखें पवित्र होने से तेरा सारा शरीर भी पवित्र रहेगा। लेकिन शैतान कहता है तुम्हारी आंखों के सामने बहुत से अपवित्र दृश्य हैं, तुम्हारे सेल फोन में अपवित्र दृश्य हैं, एंजॉय करो। इस तरह शैतान बोलता है। प्रिय भाई और बहन, किसके अधीन होते हैं, किसकी बात मानते हैं? परमेश्वर कहते हैं अपने माता पिता का आदर करो, लेकिन शैतान कहता अपने माता पिता का विरोध करो। आप किसके अधीन होते हैं? पत्नी से प्रेम करो, परमेश्वर कह रहे हैं। पत्नी की पिटाई करो, शैतान कहता है। किसकी बात मानोगे? पति के अधीन रहो, परमेश्वर कह रहे हैं। पति का विरोध करो, शैतान कहता है। आप किसके अधीन हो रहे हैं? परिवार को बनाओ, परमेश्वर बोल रहे हैं। परिवार को नाश करो, शैतान कह रहा है। आप किसके अधीन होते हैं? सबके साथ मेल से जियो, परमेश्वर कह रहे हैं। सबसे झगड़े करो, शैतान कह रहा है। किसके अधीन हो रहे हैं? किसकी बात मान रहे हैं? एक बार सोचिए।
मनुष्य की सृष्टि करने वाले परमेश्वर के आप अधीन हो रहे हैं या मनुष्य को नाश करने वाले और आपको नरक पहुंचाना है, जिसने कमर कस लिया है उस शैतान के आप अधीन हो रहे हैं। प्रिय आदम और हवा शैतान के अधीन हुए। वे लोग क्या कमाए, वे लोग क्या पाए? क्या कहा था शैतान? तुम बिल्कुल नहीं मरोगे। तुम सोच रहे हो क्या गलत करने से परमेश्वर दंड देंगे? झूठी बात है, परमेश्वर दंड नहीं देंगे, ऐसे बोलेंगे बस। आज बहुतों की सोच यही है, इसलिए हम निर्भय होकर पाप कर रहे हैं, बिना डरे पाप कर रहे हैं। इसका कारण जानते हैं? अरे कौन देखेगा परमेश्वर कब दंड देंगे। नरक है कह रहे हैं, कौन देखा है नरक है? कोई जाकर आया है क्या नरक में? परमेश्वर दंड देंगे किए गए पापों के लिए, ऐसे कहते हैं। लेकिन हमारे सामने बहुत से लोग पाप करते हुए भी वे सब खुशी से जी रहे हैं ना? उनके हाथ पांव टूटे तो नहीं ना? फिर मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है? इस तरह हम में से बहुत से लोग परमेश्वर दंड नहीं दे रहे हैं सोच रहे हैं, लेकिन ये सत्य नहीं है। परमेश्वर दंड देंगे। प्रियो, आइए देखें क्या हुआ। उत्पत्ति की पुस्तक तीसरा अध्याय। आदम तुम कहाँ हो? सबसे पहला प्रश्न जो परमेश्वर ने मनुष्य से किया, तू कहाँ है? आज वही प्रश्न प्रिय भाई और बहन परमेश्वर आपसे कर रहे हैं, तुम कहाँ हो? इसे गहराई से समझें तो इसका अर्थ यह है कि असली में तुम्हें कहाँ रहना चाहिए था, आज तुम कहाँ हो? इस तरह प्रश्न करने से हमारी स्थिति हमें समझ में आएगी। आदम तू कहाँ है? क्यों ये प्रश्न पूछे कहने से वास्तव में परमेश्वर की आवाज को सुनकर जो खुशी से दौड़ते हुए आते थे और परमेश्वर की संगति में मेल मिलाप के साथ, आनंद के साथ जो मनुष्य रहता था, अभी उस आनंद को, शांति को, मेल को खोकर झाड़ियों के पीछे छिप गया, परमेश्वर से दूर हो गया। इसीलिए परमेश्वर कह रहे हैं, आदम तू कहाँ है? यानी तुम्हें कहाँ रहना चाहिए था? मेरे साथ रहना था। मेरे बेटे और बेटी के रूप में तुम दोनों को मेरे साथ रहना था। मैंने जो तुम्हारे लिए इन सारे आशीषों को, समृद्धि को रखा है, तुम्हें अनुभव करना था। तुम कहाँ हो? प्रियो, कहाँ था? छिप गया था। आज परमेश्वर आपसे यही कह रहे हैं, मेरे प्रिय बेटे और बेटी, तुम्हें बहुत खुशी के साथ जीवन जीना था।
बहुत शांति के साथ आपको जीवन जीना था, बहुत ही पवित्र जीवन आपको जीना था। बहुत से लोगों के लिए आशीष के रूप में, आदर्श के रूप में जीना चाहिए था। लेकिन आज आप कहाँ हैं? शाम होने से बस बार एंड रेस्टोरेंट में रहते हैं। थोड़ा पैसा हाथ में आने से बस शराबियों के साथ संगति करते हो। थोड़ा परिचय हो जाने से बस सुबह से शाम तक चैटिंग करते रहते हो, सेलफोन में लगे रहते हो। थोड़ा पैसा हाथ में आने से बस मित्रों के साथ शॉपिंग करने जाते हो, पूरा पैसा नाश करते हो। परमेश्वर कह रहे हैं असली में तुम्हें कहां रहना था और तुम कहां हो। प्रिय जवान बच्चों, आपको बहुत अच्छी रीति से पढ़ाई करना था, क्लास में पहला रैंक आपको लेकर आना था। 7th class 8th class आप अच्छे से पढ़े, लेकिन 10th class में आने के बाद पास होना ही मुश्किल हो गया। असली में आपको कहाँ रहना चाहिए था और आज कहाँ हैं? 10th class first class में पास हुए, एमसेट में रैंक मिलना था, मेडिसिन में आपको सीट मिलना था, इंजीनियरिंग फ्री सीट मिलना था, लेकिन आज आप कहाँ हैं? आपके माता पिता आपके लिए सपने देखे हैं, बहुत सी आशाओं को रखे हैं, कठिन परिश्रम करके आपको पढ़ाए हैं। फीस के लिए पैसे नहीं होने से वे ब्याज में लाकर जमा किए हैं। कई बार आप अच्छे से पढ़ना है, विदेशों में जाना है सोचकर खेत के घर के कागजात बैंक में रखकर आपका फीस जमा किए। क्यों जानते हैं? आपके ऊपर वे आशाएं रखे हैं। आप उन्नति करोगे इसलिए, ऊपर उठोगे इसलिए, और उतना ही नहीं पेरेंट्स का देखभाल करोगे इसलिए। उन्हें जो करना था सब कुछ किए, लेकिन आज आप कहां हैं? पास मार्क भी आपको नहीं मिले। एक निकम्मे व्यक्ति के समान पापमय आदतों के गुलाम बनकर पतित अवस्था में आप हैं। इसलिए परमेश्वर पूछ रहे हैं असली में तुम्हें कहां रहना था? पढ़ाई में हो सकता है, आपकी नौकरी में हो सकता है, आपके व्यापार में हो सकता है, आपके धंधे में, आपके किसानी में, आपके चिकित्सा सेवा में। आपको कहां रहना था? आज आप कहां हैं? वैसे ही सेवकाई में, कलीसिया में, सुसमाचारीय सेवा में, कलीसिया स्थापित करने में, संदेश देने में, सेवक के रूप में ऊंचाइयों में रहना था। आज आप कहां हैं? गुनगुने स्थिति में हैं, पाप से जय ना पाने की स्थिति में हैं, पवित्र जीवन ना जी सको ऐसी स्थिति में हो, शैतान के बंधनों में बांध दिए गए हो। आपको कहां रहना था? आज मैं अपना जीवन जिस हाल में है प्रभु को समर्पित कर रहा हूं। एक अच्छे व्यक्ति के रूप में परमेश्वर की इच्छा के अनुसार जीना चाहता हूं। मेरे जीवन को सुधार दे। प्रभु से प्रार्थना करेंगे क्या? कहने वाले हैं तो अपने हाथ परमेश्वर को दिखाएंगे।
महान पवित्र प्रेमी परमेश्वर पिता, उस दिन आदम और हव्वा को आप एक अवसर दिए कि अपने गलती को जान ले, लेकिन वे अपनी गलती को ना जानकर एक दूसरे के ऊपर इल्जाम लगाए, एक दूसरे के ऊपर दोष लगाए। आज हमारे बीच ऐसे लोग हैं, गलती करते हुए भी पत्नी के ऊपर दोष लगाते हैं, पत्नी गलती करते हुए भी पति के ऊपर दोष लगाती है, बच्चे गलतियां करते हुए भी माता पिता के ऊपर दोष लगाते हैं। इस तरह एक दूसरों के ऊपर दोष लगाते हुए, एक दूसरे की बुराई करते हुए, तुम्हारे कारण ही, तुम्हारे कारण ही अपने परिवारों को नाश कर रहे हैं। पिता, ऐसे परिवारों पर तरस खाइए। आज से पिता शांति के साथ जीवन जीते हुए, घर में पति के साथ, पत्नी के साथ, बच्चों के साथ, सास के साथ, ससुर के साथ, मित्रों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, साथ के सहकर्मी और काम करने वालों के साथ शांति और एकता के साथ जीवन जी सके। एक अच्छे जीवन को प्रदान कीजिए। इन संदेशों के द्वारा अपने जीवन को सुधार कर अच्छे व्यवहार को प्रकट कर सके। ऐसा अद्भुत और आत्मिक जीवन हम सब जी सके, सहायता कीजिए। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं पिता, आमीन।